नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल Garud Dharmarth पर। दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। दोस्तों, आज के वीडियो का जो विषय है वह है जल। जैसा कि आप सभी ने ये कहावत तो अवश्य सुनी होगी कि जल है तो कल है। कहने का तात्पर्य ये है कि हमारे जीवन का आधार होता है जल। दोस्तों, जब इस सृष्टि का निर्माण हुआ था और जब इस सृष्टि में कोई भी मनुष्य नहीं था तो ये पूरी सृष्टि जलमग्न थी, मतलब पूरी सृष्टि में जल ही जल भरा हुआ था। इसी तरह से जो हमारा शरीर होता है वो पांच धातु से निर्मित होता है, जिसमें सबसे जो जरूरी तथ्य होता है वो होता है जल। दोस्तों, आप बिना खाना खाए बिना अन्न के दो चार पाँच छह दिन आराम से रह सकते हैं, परंतु समझा गया है कि जल के बिना कुछ घंटे में ही व्याकुल होना शुरू हो जाते हैं। जल को अमृत भी कहा जाता है। इसी के साथ आपको बता दें, अगर जल का सही तरीके से उपाय करते हुए आप साधना करें तो मान के चलिए आपके जीवन की गरीबी, दरिद्रता, परेशानी, कष्ट हमेशा हमेशा के लिए चला जाएगा। माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आपको मिलेगा, आपके घर पर धन का शुरू हो जाएगा, आपका जो व्यापार ठप पड़ा था वो व्यापार वापस से चालू हो जाएगा और आपके जीवन की कई तरीके की परेशानियां जैसे संतान प्राप्ति, नौकरी, व्यवसाय, व्यापार, इन तरीके की दिक्कतों आपको छुट्टी मिल जाएगी। दोस्तों, ये सारी जो जानकारियां आज हम आपको देने जा रहे हैं ये कुछ ऐसी जानकारियां हैं जो वास्तुशास्त्र और लाल किताब से हम आपके लिए ढूंढ कर लाए हैं। जल तो हर किसी के घर में होता है और बड़ी आसानी से मिल जाता है, परंतु दोस्तों कभी कभार हमें अपने पास जो सबसे करीबी चीज होती है उसका नहीं पता होता है। इसी तरह से अगर आपको जल का सही महत्व पता चल जाए, इसका टोटका करना है जो बड़ा आसान है, तो मान के चलिए आपके जीवन की कई तरीके की जो दिक्कतें हैं वो तो चुटकियों में खत्म हो जाएंगी। दोस्तों, इन टोटकों को आप एक बार करके देख लीजिए और अगर आपको इसका फायदा नहीं मिलता है तो तुरंत ही इस चैनल को अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा। हम ये आपको स्टैम्प पेपर पर लिख के दे रहे हैं कि आपके जीवन में कितनी ही बड़ी परेशानी हो, कितनी ही बड़ी दिक्कत हो, चाहे नौकरी की, व्यवसाय की, व्यापार की, संतान की, इन तरीके की दिक्कतों से, परेशानियों से आपको सिर्फ जल से ही छुट्टी मिल जाएगी। और दोस्तों, ये जो भी टोटके आपको पता चलने जा रहे हैं इसमें आपका एक रुपए का खर्चा नहीं है, परंतु अगर सही समय पर सही साधना कर ली जाए जल के द्वारा तो मान के चलिए आपके जीवन में आपको फल की प्राप्ति होना तय है। देखिए दोस्तों, दो तरीके की चीजें होती हैं। कई लोग क्या करते हैं, पंडित से, ब्राह्मण से, तांत्रिकों से पूजा पाठ हैं, उसके बाद उनको ये लगता है कि उसका उनको फल मिल जाएगा। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, शास्त्र में साफ साफ लिखा हुआ है कि अपने समस्या का।
अगर आप समाधान किसी और व्यक्ति से निकलवा रहे हैं तो उसका फल मिलने में थोड़ा समय लग जाता है, परंतु अगर आप अपनी सिद्धि सिद्ध कर दें तो उसका लाभ आपको तुरंत हाथों हाथ मिल जाता है। तो ये जो टोटके हम आपको बताएंगे इसको आपको अकेले में करना है और बहुत रखिएगा, इन टोटकों के बारे में किसी को भी ना बताइएगा, वरना इस टोटके का आपको फल नहीं मिलेगा। दोस्तों, कई लोग हमारे आश्रम पर आकर यही कहते हैं कि गुरुजी हमें कोई ऐसी बात बता दीजिए, कुछ ऐसा तंत्र बता दीजिए कि जिससे हमारे जीवन की सारी समस्याएं चली जाएं। तो हम हर किसी से कहते हैं, चाहे आपका अच्छा दिन हो चाहे बुरा दिन हो, भगवान शिव को याद कभी मत भूलिएगा, क्योंकि भगवान शिव ने कभी भी किसी को दिया है उस व्यक्ति का काल भी कुछ नहीं बिगाड़ पाया है। इसलिए अभी तक आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय हर हर महादेव नहीं लिखा है, तुरंत ही लिखें। और अभी तक आपने वीडियो नहीं लाइक किया, वीडियो लाइक करके तुरंत ही चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, ये जितने भी तांत्रिक गुण आज आपको बताए जाएंगे ये वास्तुशास्त्र लाल किताब हिंदू पौराणिक किताबों से ढूंढकर आपके लिए लाए गए हैं। इसलिए कॉपी पेन किताब लीजिए और एक एक करके वो सारी जानकारी लिख लीजिए जो हम आपको बताने जा रहे हैं। देखिए दोस्तों, बहुत आसान सी चीजें, जैसा कि आपको भी पता है कि कभी कभार आप मेहनत करते हैं, मेहनत करते करते थक जाते हैं परंतु उसका फल नहीं मिल पाता है। कभी कभार आपका दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ जाता है, घर में रोज लड़ाई झगड़ा होता रहता है, माता लक्ष्मी जी का आपको आशीर्वाद नहीं मिल पा रहा है। तो इसमें होता क्या है कि आप ग्रहों की चाल होती है वो आपके खिलाफ हो जाती है। पानी का सही उपयोग करके इसके तंत्र विद्या को अपना करके आप अपने ग्रहों की चाल तक को मोड़ सकते हैं। इसलिए जितनी भी जानकारी आज आपको इस वीडियो में दी जा रही है वो एक एक करके हम बताने जा रहे हैं। सबसे पहली जानकारी जो आपको दी जाएगी वो है इच्छा पूर्ति के लिए। इच्छा पूर्ति का मतलब ये है कि आपकी कोई भी इच्छा है, ए टू जेड कोई भी इच्छा, मान लीजिए संतान प्राप्ति, नौकरी पाने की इच्छा जो भी है, और मान लीजिए आपके व्यापार को दोहराने की इच्छा जो भी है, आपकी कोई भी हो, मतलब इच्छा आपकी कोई भी हो, एक ऐसी क्रिया है जल के द्वारा अगर उसको किया जाए तो आपकी कोई भी इच्छा हो वो अवश्य पूरी होगी। शुक्ल पक्ष के बारे में आप लोगों ने ना सुना हो तो शुक्ल पक्ष अपने कैलेंडर में देख लीजिएगा। शुक्ल पक्ष जब भी आए आपको पीपल के वृक्ष के पास जाना है। पक्ष के पहले दिन से प्रतिदिन पीपल के वृक्ष पर आपको एक लोटा जल सुबह के वक्त अर्पित करना है। अगर आप शुक्ल पक्ष के पूरे मास में एक लोटा जल अर्पित करते हैं, लोटा का एक जल अर्पित करते हुए अपनी इच्छा बोलते हैं, तो मान के चलिए आपकी इच्छा पूर्ति होना तय है। और ये सारी बातें वास्तुशास्त्र में लिखी हुई है, परंतु अभी हम आपको सावधान कर दें।
कुछ चैनलों पे ये बताया जाता है कि शुक्ल पक्ष पे प्रतिदिन पीपल के वृक्ष पर पानी चढ़ाना चाहिए, तो दोस्तों ऐसे मूर्खों की बात कभी भी मत सुनिएगा। पीपल का वृक्ष हो गया और तुलसी का वृक्ष हो गया, तुलसी का पौधा हो गया, इन पर कभी भी रविवार को पानी नहीं अर्पित किया जाता है, इनको ना रविवार को छुआ जाता है। कुछ मूर्ख कहते हैं कि पीपल के वृक्ष पर शुक्ल पक्ष में भी पानी चढ़ा दिया, तो दोस्तों ऐसे मूर्खों से सावधान रहिए, या आपका कोई लाभ तो नहीं कराएंगे बल्कि आपको नुकसान में डाल देंगे। पीपल के अगर आपने शुक्ल पक्ष के रविवार को भी पानी चढ़ा दिया तो मान के चलिए आपके घर पर दरिद्रता आ जाएगी, बहुत नुकसान होगा आपको। इसीलिए दोस्तों ऐसे लोगों से सावधान रहिएगा। शुक्ल पक्ष में सिर्फ रविवार का दिन छोड़ के अगर आप प्रतिदिन पानी चढ़ा रहे हैं और अपनी इच्छा बोल रहे हैं तो आपकी इच्छा पूर्ति होगी, ये 110% बात तय है। दोस्तों पीपल के वृक्ष पर vishnu ji माता लक्ष्मी जी का वास होता है। पीपल यह वृक्ष बहुत ही शुभ वृक्ष होता है और इसकी कई लोग पूजा भी करते हैं। इस पे मौली धागे से बंधन ही बांधा जाता है, वो अलग टोटके होते हैं, परंतु शुक्ल पक्ष में की गई पानी का ये क्रिया आपके जीवन में आपकी इच्छा पूर्ति को करवा सकता है। इसलिए दोस्तों अगर आप शुक्ल पक्ष में ये क्रिया करते हैं रविवार के दिन को छोड़कर, तो आपकी इच्छा अवश्य पूरी होगी। अब दूसरी क्रिया जो हम अवश्य पूरी होगी, अब क्रिया जो हम आपको एक ऐसी क्रिया है जिससे माता लक्ष्मी जी आपके घर पर वास करने आएंगी। होता क्या है दोस्तों, कभी कभार हमारे पास धन आता है फिर एकदम से बंद हो जाता है। आपको शायद ये बात ना पता हो कि आपने जाने अनजाने कुछ ऐसा अवश्य कर दिया था जिसकी वजह से माता लक्ष्मी जी रुष्ट हो गई थी। अब आपको क्या करना चाहिए, देखिए कुछ भी आपसे गलती हो गई थी तो एक बात जान लीजिए, हिंदू पुराणों के हिसाब से गया है कि माता लक्ष्मी जी जितनी जल्दी नाराज होती है उतनी जल्दी प्रसन्न हो जाती है। बस साधना सही तरीके की कीजिए तो एक तांबे के लोटे में जल ले लीजिए। प्रति शाम को आपको एक तांबे के लोटे में जल लेना है, उसमें शुद्ध जल डालिएगा, दो इत्र की बूंद गिरा दीजिए और एक लाल फूल, फूल दोस्तों लाल ही होना चाहिए। इतना करके आपको शाम के वक्त अपने घर के मुख्य द्वार पर इस जल को रख देना है। इतना अगर आप देते हैं तो इससे माता लक्ष्मी जी प्रसन्न होती है। देखिए होता क्या है, हिंदू पुराणों के हिसाब से कहा गया है कि माता लक्ष्मी जी हर शाम लोगों के घर पर जाती है। जैसे मान लीजिए जिस घर में लड़ाई झगड़ा ग्रह क्लेश होता है तो वहां पर माता लक्ष्मी जी कभी व्यास नहीं करती है। जिस घर के दरवाजों पर रंगोली एक हफ्ते में एक बार बना दी जाती है या कुछ ऐसा कर दिया जाता है कि माता लक्ष्मी जी को अच्छा लगे तो माता जी उस घर में वास अवश्य करती है, उस घर की परेशानी को खत्म कर देती है।
और ये जो क्रिया हम आपको बता रहे हैं, अगर आप लोग हर शाम करना चालू कर देते हैं और मान के चलिए प्रति शाम यह करते हैं, तो माता लक्ष्मी जी आपके घर पे तो आएंगे ही आएंगी, आपके घर पर वास भी करेंगी। बस एक लोटे में जल रखना है, आपको दो बूंद इत्र की गिरा देनी है और एक लाल फूल रख देना। लाल फूल कोई भी हो सकता है, गुड़हल गुलाब का जो भी आपको मिल जाए। हर शाम को किया गया ये टोटका, हर शाम को किया गया ये क्रिया आपको माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद दिलवा सकता है और माता लक्ष्मी जी आपके घर पर वास करने आएंगी। तीसरी क्रिया बड़ी आसान सी क्रिया है दोस्तों। इस क्रिया को अगर आप कर लेते हैं तो मान के चलिए जीवन में कई तरीके के कष्ट अपने आप ही खत्म हो जाएंगे। ये क्रिया है दुर्भाग्य को भाग्य में बदलने वाली क्रिया। बिल्कुल सही सुना आप लोगों ने, परंतु इस क्रिया को करना थोड़ा कठिन होता है। ये आप साल के किसी भी महीने में शुरू कर सकते हैं। तो आपको करना ये है कि रात में सोने से पहले अपने सिरहाने के नीचे एक लोटा जल रखना है और जल में कुछ भी नहीं डालना है, सिर्फ एक लोटा जल रख लीजिए। लोटा चाहे स्टील का हो चाहे तांबे का हो, कोई भी लोटा हो सकता है। आपके घर पे कोई तो पौधा लगा ही होगा, कोई भी पौधा लगा हो उसमें बस तुलसी का पौधा नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऐसे कभी भी तुलसी के पौधे में नहीं करना चाहिए। बस तुलसी के छोड़कर आप कोई भी पौधे पर प्रतिदिन अपने सर के नीचे जो भी पानी रख के सो रहे हैं, इसको डालना चालू कर दीजिए। इसको अगर आप डाल रहे हैं और वो पौधा खिल जाता है और उसमें फूल आ जाते हैं तो मान के चलिए आपका दुर्भाग्य जो है वो भाग्य में बदलना तय है। आपके जो ग्रहों की चाल होगी वो अच्छी हो जाएगी, आपके तारे आपका साथ में देना चालू कर देंगे। अब आप ये भी रहे होंगे, कंफ्यूज हो रहे होंगे कि कौन से पौधे को, वैसे तो आप किसी भी पौधे को कर सकते हैं। इस क्रिया बस तुलसी के पौधे में मत कीजिएगा। और अगर आप कर सकते हैं तो एक पौधा आता है अपराजिता का पौधा, जिसको विष्णुकांता नाम से भी जाना जाता है। इस पे भगवान vishnu ji वास करते हैं या भगवान vishnu ji को बड़ा प्रिय होता है। तो इस पौधे को अगर आप घर पर ले आए और प्रत्येक दिन या क्रिया करना चालू कर दे पानी, तो मान के चलिए आपको दुर्भाग्य भाग्य में बदल जाएगा। ये एक ऐसी क्रिया है दोस्तों जो तांत्रिक विद्याओं में सबसे अव्वल और तरीका माने आता है। किसी के भी दुर्भाग्य को भाग्य में बदलने के लिए दोस्तों इस क्रिया को अगर आप करते हैं तो मान के चलिए आपका दुर्भाग्य भाग्य बदल जाएगा। और आप चाहते हैं कि भगवान vishnu ji का आपका आशीर्वाद मिले तो कमेंट।
बॉक्स में जय विष्णु भगवान लिखना ना भूलिएगा और वीडियो लाइक तुरंत कर। अब जो हम आपको एक क्रिया बताने आ रहे हैं, ये एक ऐसी क्रिया है दोस्तों जो बड़ी आसान सी क्रिया है, परंतु इसको करते कैसे हैं ये कई लोगों को नहीं पता होगा। देखिए दोस्तों, आपके ऊपर कितनी ही बड़ी परेशानी हो, कितना ही बड़ा कष्ट हो, हर परेशानी का तोड़ और हर परेशानी से आपको निजात छुट्टी कोई दिला सकता है तो भगवान भोलेनाथ है। अगर आप बहुत तंग आ चुके हैं, जिंदगी में टूट चुके हैं, नौकरी नहीं लग रही है कि प्राप्ति नहीं हो रही है, आप सोच लें कि अब क्या किया जाए, तो आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों। हर सोमवार सुबह के वक्त नहा धोकर के अगर एक तांबे के लोटे में आप साधारण सा स्वच्छ जल ले जाकर के किसी भी शिवलिंग पर चढ़ा देते और एक हजार एक बार ओम नमः शिवाय का जाप करने के बाद अपनी इच्छा बोलते हैं, सोमवार को की गई ये क्रिया, ये साधना आपको भगवान भोलेनाथ जी का वो आशीर्वाद दिलवा सकती है से आपके जीवन में सामने आपके तत्व कोई भी काल भी खड़ा होगा वो भी आपका एक बाल नहीं तोड़ पाएगा। इतने हमारे अच्छे हैं भोलेनाथ बाबा, इतने भोले हैं भोलेनाथ बाबा की वो सिर्फ एक साधारण से जल से खुश हो जाते हैं। तो दोस्तों, सोमवार को अगर आप लोग किसी भी शिवालय जाकर शिवलिंग पर एक लोटा जल ही अर्पित कर देंगे तो आपको भगवान भोलेनाथ जी का आशीर्वाद मिलना तय है। आपकी कोई भी इच्छा हो, प्राप्ति की हो, नौकरी प्राप्ति की हो, आप अपने बिजनेस में आगे जाना चाहते हैं, आप अपने दुर्भाग्य को बदलना चाहते हैं, आपके नवग्रह आपके साथ हर चीज हो जाएगी, क्योंकि भगवान भोलेनाथ हर किसी को आशीर्वाद देते हैं और वो थोड़ी सी साधना से खुश हो जाते हैं। आज के लिए बस इतना ही, लेकिन जाने से पहले अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।